जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, आप सबको पता ही है कि इस महीने के अंत तक भारत को पहला छह Rafale एयरक्राफ्टों का डिलीवरी मिलेगा। पर दोस्तों, इस दरमियान जब से चाइना के साथ भारत का टेंशन बढ़ा है, तब से ही Rafale को लेके काफी ज्यादा बातें खुल के सामने आ रहा है। इनमें से सबसे पहली बात तो ये है कि क्या भारत द्वारा इन राफेलों को जल्द से जल्द चाइना के खिलाफ डिप्लॉय किया जा सकेगा। और दोस्तों, इस दरमियान अब सुनने को यह भी आ रहा है कि Rafale एयरक्राफ्टों के डिलीवरी से पहले ही indian air force के उच्च अधिकारियों के बीच में बैठक हो रहा है, जिसमें Rafale एयरक्राफ्टों का डिप्लॉयमेंट और Ladakh मुद्दे को डिस्कस किया जाएगा। तो क्या संभावना ये है कि Rafale एयरक्राफ्ट आते ही indian air force द्वारा इसे Ladakh में डिप्लॉय किया जाए? इंडिया टुडे के एक रिपोर्ट के मुताबिक indian air force का जो उच्च अधिकारियों का बैठक होगा, वहां पे Rafale एयरक्राफ्टों का इंटीग्रेशन और Ladakh में डिप्लॉयमेंट को लेकर चर्चा हो सकता है। चाइना के साथ टेंशन बढ़ने के बाद इंडिया और फ्रांस के बीच में Rafale एयरक्राफ्टों को लेकर जल्द से जल्द डिलीवरी का बात भी किया गया था और फ्रांस की तरफ से जिस तरीके से चार की जगह में छह एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया जा रहा है, इससे इस बात का भी संभावना है कि भारत जल्द से जल्द इन्हें चाइना के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए तैयार करेगा। पर क्या तुरंत ही एयरक्राफ्टों का डिलीवरी होने के साथ साथ indian air force द्वारा इसे Ladakh में ले जाया जाएगा? दोस्तों, Ladakh के सिचुएशन को अगर देखें तो फिलहाल सिचुएशन में किसी तरीके का कोई भी नरमी नहीं आया। चाइना द्वारा एक बार डिप्लॉयमेंट को हटाने का बात कहा जाता है तो अगले ही दिन चाइना अपने ही बातों से मुकर जाता है और इसे ही देखते हुए इंडियन आर्मी और एयरफोर्स की तरफ से Ladakh के नजदीक अपने मजबूती को और मजबूत किया जा रहा है, जहां पे आर्मी की तरफ से tank, infantry combat vehicle, paratroopers और पैरा स्पेशल फोर्सेस का डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है। वहीं पे एयरफोर्स द्वारा अपने ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट अपाचे और चिनूक जैसे एडवांस हेलीकॉप्टर, सुखोई 30 MKI, Mirage 2000 और मिग 29 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों का डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है। पर अगर Rafale एयरक्राफ्टों का भी डिप्लॉयमेंट हो जाता है तो मजा ही आ जाएगा, क्योंकि सुखोई 30 MKI जहां पे चाइना के ऊपर भारी पड़ेगा, वहीं पे Rafale चाइना को तबाह करके छोड़ देगा। इन एयरक्राफ्टों का हाल ही का कारनामा के बारे में आप लोग तो सुने ही होंगे, किस तरीके से लीबिया के अंदर एयरबेसेस को तबाह किया गया और टर्की को पता ही नहीं चला कि किसने इसे तबाह किया। इवन टर्की का एडवांस तरीन एयर डिफेंस सिस्टम भी इसे पकड़ नहीं पाया और ना ही टर्की के एफ सिक्सटीन के पास इतना दम था कि इसका पीछा कर पाए। तो आप समझ सकते होंगे कि इसका डिप्लॉयमेंट से भारत को चाइना के एयर डिफेंस सिस्टम और एडवांस तरीन s400 के ऊपर कितना ज्यादा बढ़ोतरी मिलेगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए यह भी बता दूं कि जब भारत की तरफ से दो स्क्वाड्रन Rafale एयरक्राफ्टों का डील किया गया था, तभी ये साफ कर दिया गया था कि इनमें से एक स्क्वाड्रन पाकिस्तान के खिलाफ होगा और दूसरा चाइना के खिलाफ। जहां पे पाकिस्तान के खिलाफ पहला स्क्वाड्रन को अंबाला बेस में डिप्लॉय करना है, वहीं पे दूसरा स्क्वाड्रन का डिप्लॉयमेंट वेस्ट बंगाल के हसीमारा बेस में होगा, जो कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल और अरुणाचल के बहुत नजदीक है। जबकि पहला स्क्वाड्रन जो अंबाला बेस में होगा उसे आसानी से पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ साथ जरूरत पड़ने पे चाइना से लगा हुआ बॉर्डर मतलब Ladakh सेक्टर और नॉर्दर्न सेक्टर में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। indian air force को जो पहला छह Rafale एयरक्राफ्टों का डिलीवरी मिलेगा, इसे अंबाला बेस में ही सबसे पहले स्टेशन किया जाएगा, लेकिन देखना यह है कि कब तक इन्हें ऑपरेशनली डिप्लॉय किया जाता है और कब तक Ladakh जैसे सेक्टर में इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल होता है। पर दोस्तों, मेरा मानना यह है कि indian air force जिस तरीके से चाइना के खिलाफ अपने प्रस्तुति को मजबूत कर रहा है और एडिशनल फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीद रहा है और अपने एडवांस तरीन एयर डिफेंस सिस्टम और एयरक्राफ्टों को बॉर्डर के नजदीक डिप्लॉय कर रहा है, इससे संभावना यह भी है कि जल्द से जल्द Rafale एयरक्राफ्टों को लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नजदीक डिप्लॉय किया जा पाए। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नजदीक Rafale अगर होगा तो ये भारत को खाली साइकोलॉजिकल बढ़ोतरी नहीं देगा बल्कि पावर में भी काफी गुना बढ़ोतरी देगा, क्योंकि इन एयरक्राफ्टों का तोड़ ना ही चाइना के पास है और ना ही पाकिस्तान जैसे कंगाल मुल्क के पास है। इवन अगर देखें तो चाइनीज एयर डिफेंस सिस्टमों के सामने Rafale एक ऐसा चुनौती है जिससे निपटने का हिम्मत फिलहाल चाइना के पास नहीं है और इसी वजह से जब इंडिया द्वारा Rafale एयरक्राफ्टों को खरीदा गया था तब पाकिस्तान और चाइना दोनों देशों के तरफ से इसे लेकर रिएक्शन आया था। माना जाता है कि भारत के Rafale के तोड़ तो चाइना के जे ट्वेंटी जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के पास भी नहीं है, जिसे लेकर चाइना का दावा है कि वो एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है। तो हमें अब इंतजार रहेगा indian air force के उच्च अधिकारियों के बैठक को लेके और इंतजार रहेगा सत्ताईस तारीख का जब इंडिया में पहला Rafale एयरक्राफ्ट पहुंचेगा। तो दोस्तों, अगर आपको जानना है कि Rafale एयरक्राफ्ट किस तरीके से चाइना के जे ट्वेंटी एयरक्राफ्टों के ऊपर भारी पड़ सकता है तो जरूर कमेंट कीजिए और आप लोगों के कमेंट के बेस पे मैं जल्द ही एक वीडियो में Rafale और जे ट्वेंटी को कंपेयर करके बताऊंगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहाँ तक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।